गुड मॉर्निंग जयपुर। तो मैं अपने मंजिल के नए सफ़र में और नए रास्ते पे निकल चुकी हूँ और अब आप सोच रहे होंगे कि मैं कहाँ जा रही हूँ। तो मैं जा रही हूँ बहुत ही पीसफुली जगह जहाँ पे मुझे पीस मिले, शांति मिले, दिल को सुकून मिले और लाइफ में थोड़ा चेंज हो। तो मेरी लाइफ के कुछ उस टाइम पे अभी लास्ट जून की बात है, तब बहुत डिफ़िकल्ट टाइम चल रहा था। तो सब चीज़ों से बहुत ही सिचुएशन को मतलब डील करने के लिए और उसको अपनी परिस्थिति को समझने के लिए मैं निकल चुकी हूँ विपासना केंद्र, जो कि है अजमेर में कंडेरा गांव में स्थित है। और अभी मैं मतलब बस में बैठी हुई हूँ और मैं अभी यहाँ पे पहुँच चुकी हूँ। देख सकते हो ये कंडेरा गांव में है जो ये विपश्यना केंद्र है, मतलब ध्यान केंद्र, मेडिटेशन सेंटर। तो ये आंटी और मैं मतलब बस में मिले थे, जयपुर वाली बस में, सिंधी कैंप में, और हम बिल्कुल एक साथ आए हैं वहाँ से। हम दोनों को एक ही मंजिल पे आना था तो फिर हम दोनों साथी बन गए और यहाँ पे आ गए एक साथ में। तो ये यहाँ की मेन एंट्रेंस है, आप देख सकते हो, ये कॉन्टैक्ट नंबर है, यहाँ पे आप संपर्क कर सकते हो और आप क्योरी कर सकते हो जो भी आपके मन में इच्छा हो। तो बिल्कुल धू तो बिल्कुल आपको देखने को मिलेगा ये भीड़ भाड़, मतलब शोरगुल से बिल्कुल सटा हुआ एकदम मतलब जंगल में होता है जो ये केंद्र होता है। और इसकी खास बात ये है कि यहाँ पे आपको दस दिन तक, मेरे लिए तो शायद खास हो बट आपके लिए ना हो, तो यहाँ पे दस दिन है वो आर्य मौन का पालन करना पड़ता है और बहुत ही कठिन है वो यहाँ पे नियमों का पालन करना पड़ता है। और अब आपको दिखाती हूँ जो मुझे रूम मिला था, तो ये यहाँ पे इससे पीछे वाला एरिया है वो पुरुषों का है, मतलब मेल कैटेगरी का है उस साइड में, और इस साइड है वो फीमेल का एरिया था। तो ये यहाँ पे वो कक्ष है, ध्यान केंद्र है, जहाँ पे मतलब दमा हॉल जिसको कहते हैं। तो यहाँ पे हम अंदर जाके, अंदर का तो शायद अलाउ नहीं था तो मैं अंदर तो शूट करने नहीं गई। तो यहाँ पे अंदर है वो बैठ के ध्यान किया जाता है और ये बाहर का गार्डन है। और यहाँ पे देख सकते हो ये मेरा नौवें दिन का सूट है, मतलब ये दसवें दिन का, सॉरी। तो दसवें दिन आपको मतलब मिल जाता है आपका मोबाइल फ़ोन वगैरह। और आप देख सकते हो जो मेरे मेंबर है, टीम मेंबर है, जो मेरे साथ में मतलब ज्वाइन किए थे यहाँ पे, वो यही हैं। और यहाँ पे मतलब वॉक करने के लिए भी, जैसे आप लंच करके यहाँ पे मैं वॉक करती थी तो वॉक के लिए भी यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा स्पेस मिलता है, एकदम शांति मिलती है, सुकून मिलता है यहाँ पे आके। और ये मेरा रूम है और ये आंटी का और मेरा रूम, मतलब रूम भी हम दोनों का लेफ़्ट एंड राइट में मिला था। जस्ट इमेजिन, साथ आए, साथ में रूम मिला और साथ में हम वापस आए हैं।
तो ये आंटी भी जयपुर से थे और मैं भी जयपुर से थी, तो हम दोनों का साथ में। और ये दोनों सिस्टर्स आई थी, ये दोनों रियल सिस्टर हैं। तो बाकी सब मतलब यहाँ पे दस दिन मौन थे, तो आप सोचो सबकी गॉसिप चल रही है। ये फाल्गुनी है मिस डॉक्टर। तो अब यहाँ से मतलब ये हम निकलेंगे और ये आर्य मौन जो होता है आपको मतलब दस दिन इसका कड़ा पालन करना पड़ता है। और ये विपासना केंद्र को जो समझ गया उसके लिए तो मतलब उससे बड़ी जगह, उससे अच्छी जगह कोई नहीं है। जो एक बार यहाँ पे चला गया वो इसकी अहमियत को ज़रूर समझता है। तो मैं यहाँ पे गई थी, तो मैं गई तो बहुत स्ट्रेस में थी, क्योंकि ये लास्ट अभी जो 2024 जून की बात है, तो मेरी लाइफ का बहुत ही टिपिकल वाला फेज चल रहा था उस टाइम पे। जब यहाँ से लौटी तो मुझे मेरे सवालों के जवाब मिल गए, मुझे आगे क्या करना है, अपने सिचुएशन के साथ कैसे डील करना है, वो सब मुझे यहाँ पे मिला। और यहाँ पे ये देख सकते हो, यहाँ पे भी एक होल होता है और यहाँ पे जिसको बोलते हैं अपन देख सकते हो फगोड़ा, पगोड़ा सॉरी। तो यहाँ ये पगोड़ा है। यहाँ पे क्या होता है कि आपको ये राउंड राउंड गोल वाले दिख रहे होंगे छह टाइप में, तो यहाँ पे बस इतना सा वेंटिलेशन होता है कोठरी टाइप में, मतलब बहुत ही जो छोटा सा होता है कोठरी टाइप में, वहाँ पे आपको ध्यान के लिए भेजा जाता है तीन दिन बाद में। और ये यहाँ पे जो मुझे रूम मिला था वो है, आपको सिंगल रूम मिलता है और विथ अटैच होता है, और एक इतने से पंखे के साथ में मतलब दस दिन मैंने वहाँ पे बिताए हैं विपासना केंद्र में। आ, तो मेरा सफ़र आसान नहीं था, बट ये सारे सवालों के जवाब मिल गए। तो मैं लौटती हूँ अब अपने घर की ओर। तो बाय बाय, टेक केयर।